हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग Translation के माध्यम से एक इंटरेस्टिंग Story लिखने जा रहे हैं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है। आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मैंने इस तरह से जितने भी वीडियोस बनाए हैं सभी वीडियोस को बारी बारी से ज़रूर देखेंगे। एक बार एक गांव में एक आलसी आदमी रहता था। तो दोस्तों रहता था, खाता था, जाता था, इसे आप सिंपल पास्ट टेंस में भी लिख सकते हैं। हालांकि कई सारे मामलों में वुड का भी यूज करते हैं, यूज टू का भी यूज करते हैं, लेकिन आप यहाँ पर सिंपल पास्ट टेंस का यूज कर सकते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पर है एक आलसी आदमी रहता था, अ लेजी मैन लिव्ड भी आप लिख सकते हैं और देयर से भी शुरू कर सकते हैं, there lived a lazy man. तो यहाँ पर लिखेंगे once there lived a lazy man, एक गांव में, in a village. There lived a lazy man in a village. उनकी आमदनी का एकमात्र स्रोत एक आम का पेड़ था जो उसके घर के पिछवाड़े में लगा हुआ था। तो दोस्तों सबसे पहले कुछ वर्ड्स को समझेंगे, जैसे घर के पीछे या पिछवाड़े में, इसके लिए आप लिख सकते हैं एट द बैकयार्ड। और दोस्तों स्रोत यानी कि सोर्स, एकमात्र यानी कि ओनली, तो यहां पर लिखेंगे his only source of income was, था है तो वॉज लिखेंगे, एक आम का पेड़, अ मैंगो ट्री, जो उसके घर के पिछवाड़े में लगा हुआ था, तो यहां पर लिखेंगे which was planted at the backyard of his house. His only source of income was a mango tree which was planted at the backyard of his house. एक दिन उनके एक रिश्तेदार उनके घर आए, तो यह किस टेंस में है? सिंपल पास्ट टेंस। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब टू, फिर ऑब्जेक्ट। उनके घर कौन आए? एक रिश्तेदार, यानी कि वन ऑफ हिज रिलेटिव्स, यानी उनके रिश्तेदारों में से कोई एक। तो यहां पर लिखेंगे one day One of his relatives उनके घर आए, came to his house. One day one of his relatives came to his house. नाश्ते, लंच और डिनर पर रिश्तेदार को सिर्फ आम ही परोसा गया। तो दोस्तों यहाँ पर है परोसा गया, यानी कि पैसिव वॉइस में है। जैसे मुझे पढ़ाया गया, I was taught, यानी कि was were plus verb three. तो यहाँ पर लिखेंगे एट ब्रेकफास्ट। दोस्तों इसे ब्रेकफास्ट नहीं पढ़ना है, ब्रेकफास्ट। एट यहाँ पर समय को दिखाता है, यानी कि नाश्ते के समय, लंच के समय। At breakfast, lunch and dinner क्या परोसा गया? सिर्फ आम, यानी कि ओनली मैंगोज, एक से अधिक है वर लिख देंगे, सर्व्ड। सर्व का अर्थ भी परोसना होता है, सेवा करना भी होता है। I want to serve my country. और यहां पर है मैंगोज वर सर्व्ड। किनको? रिश्तेदार को। तो यहां पर लिखेंगे to the relative. At breakfast, lunch and dinner only mangoes were served to the relative. वह इस चीज से तंग आ गया और एक योजना सोची। तो दोस्तों यह सिंपल पास्ट टेंस में है। तंग आना यानी कि गॉट फेड अप, गेट से बना है, यानी कि गेट फेड अप से बन जाएगा गॉट फेड अप। जैसे यहां पर लिखेंगे he got fed up this thing, he got fed up of this thing. और एक योजना सोची, and thought of a plan. आप यहां पर ऑफ का यूज कर सकते हैं, यानी कि थिंक ऑफ से बन जाएगा thought of. He got fed up of this thing and thought of a plan. रात में जब आलसी आदमी सो रहा था, रिश्तेदार चुपचाप उठा और पेड़ काटकर भाग गया। रात में यानी कि एट नाइट, जब आलसी आदमी सो रहा था, यह पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में है, जैसे मैं जा रहा था, आई वॉज गोइंग, वह पढ़ रहा था, ही वॉज रीडिंग। तो यहाँ पर है जब, जब और कब के लिए हम लोग वेन लिखते हैं। When the lazy man was sleeping, रिश्तेदार चुपचाप उठा, द रिलेटिव, यह सिंपल पास्ट टेंस में है, उठना का गेट अप होता है, तो यहां पर हो जाएगा गॉट अप। आप जागना के लिए वोक अप भी लिख सकते हैं। और पेड़ काटकर भाग गया, तो आप यहां पर लिख सकते हैं cut down the tree and ran away, या फिर आप फ्लेड भी लिख सकते हैं। फ्लेड फ्ली से बनता है, फ्ली का अर्थ होता है भागना, भाग जाना। इसके साथ आप अवे का यूज नहीं करते हैं, लेकिन आप रन अवे का यूज कर सकते हैं। जैसे दोस्तों यहां पर है पेड़ काटकर भाग गया, तो काट कर रहने से आप बीच में एंड का यूज कर सकते हैं। जैसे वह खाकर चला गया, तो आप क्या लिखेंगे, he ate and walked away. He ate and walked away, वह खाकर चला गया, यानी बीच में आप एंड का यूज कर सकते हैं। जैसे वह पढ़कर सो गया, तो आप कैसे लिखेंगे, आप लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। यानी कि जैसे पढ़कर, खाकर, काटकर, उसे पहले लिखेंगे। जैसे यहां पर है काटकर भाग गया, तो काटकर ये शब्द जो है वो पहले लिखे, कट डाउन द ट्री, और भाग गया, एंड रैन अवे। अगले दिन जब उसने देखा कि उसका पेड़ कटा हुआ है, वह बहुत रोया। अगले दिन यानी कि द नेक्स्ट डे, जब उसने देखा, व्हेन ही सॉ दैट, उसका पेड़ कटा हुआ है। दोस्तों यहां पर है, है लेकिन English में पास्ट टेंस यूज करेंगे। सॉ ये पास्ट में है, दैट से पहले यदि मेन वर्ब पास्ट फॉर्म में रहेगा तो दैट के बाद हमेशा ही पास्ट फॉर्म यूज होता है English grammar के अनुसार। तो यहां पर है उसका पेड़ कटा हुआ है, यानी कि कटा हुआ था। His tree was cut down.
वह बहुत रोया, यह भी सिंपल पास्ट टेंस में है। He cried a lot. The next day when he saw that his tree was cut down, he cried a lot. कुछ वर्षों बाद वही रिश्तेदार फिर उसके घर आया। तो यह भी है सिंपल पास्ट टेंस, यानी कि सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब टू, फिर ऑब्जेक्ट। कुछ वर्षों बाद, आफ्टर फ्यू ईयर्स, वही रिश्तेदार, द सेम रिलेटिव, उसके घर आया, came to his house. After few years the same relative came to his house. तब तक उसने कड़ी मेहनत की थी और तरक्की कर ली थी। दोस्तों इसे आप पास्ट परफेक्ट टेंस में लिख सकते हैं, यानी कि सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर हैड और फिर वर्ब थ्री। तब तक, इसके लिए आप लिख सकते हैं बाय नाउ, यानी कि अब तक, इस सेंस में भी आप यूज कर सकते हैं। तब तक के लिए बाय देन का भी यूज होता है, लेकिन यहाँ अब तक उसने तरक्की कर ली थी, इस सेंस में हम लोग बाय नाउ का यूज करेंगे। He had worked hard and prospered, या फिर आप यह भी लिख सकते हैं made progress. By now he had worked hard and prospered. उसकी स्थिति सुधर चुकी थी, तो इसे भी आप पास्ट परफेक्ट टेंस में लिख सकते हैं। His condition had improved. His condition had improved. उसने रिश्तेदार को उसकी गलती महसूस कराने के लिए धन्यवाद दिया। गलती महसूस कराना यानी कि make somebody realise his mistake. तो यहां पर लिखेंगे he thanked his relative for making him realise.
his mistake. He thanked his relative for making him realize his mistake. जैसे दोस्तों मान लीजिए मैंने उसकी गलती उसे महसूस कराई, I made him realize his mistake. उसने मेरी गलती मुझे महसूस कराई, तब आप क्या लिखेंगे? He made me realize my mistake. दोस्तों आप लोगों के लिए एक सेंटेंस है, मैंने उसे उसकी गलती महसूस कराई। तो आप लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। आई होप फ्रेंड्स आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज को ज़रूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.